घोड़े की रेस में वही जीतेगा जिसकी बेहतर खुराक है और जो तेजी से दौड़ता है। मनुष्य के दिमाग में भी दो घोड़े हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। जिसे ज्यादा खुराक मिलेगी वो ज्यादा तेजी से दौड़ेगा। अब आप सोचिए आपके पास कौन सा घोड़ा है, पॉजिटिव या नेगेटिव? अगर नेगेटिव है तो सब नेगेटिव नेगेटिव मिलेगा, पॉजिटिव है तो 2023 में सब कुछ पॉजिटिव रहेगा। यही आज का आपके लिए सफलता का गुरु मंत्र है। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूँ suresh shrimali और आप देख रहे हैं कुंभ राशि 2023 राशिफल। इस विशेष कार्यक्रम में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। प्रिय साथियों, 2023 आपके लिए यादगार हो, शानदार हो, आप उसमें स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें, परिवार सहित एंजॉय करें, यही प्रभु से प्रार्थना करता हूं। 2023 कुंभ राशि वाले लोगों के लिए, स्टूडेंट और लर्नर्स के लिए पूरे मनोयोग से पढ़ने और कर्म से सफलता प्राप्त करने का है। आप जॉब में बेहतरीन परिणाम प्राप्त करेंगे। सेहत के मामले में अच्छा रहेगा और यात्रा के लिहाज से शानदार है। वेल्थ का मैनेजमेंट आप इस साल बहुत शानदार कर पाएंगे। बिजनेस में, प्रोफेशन में और रिलेशनशिप में आप बेहतर परिणाम पाना चाहते हैं तो जुबान पर आपको अच्छे शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। लगातार हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क 2023 में आपको सबसे आगे रखेंगे। प्रिय साथियों, शुरुआत करते हैं ग्रहों के परिवर्तन से। देखिए, कुंभ राशि में सबसे पहले 17 जनवरी से शनि आपकी राशि के लॉर्ड होकर आपकी ही राशि में आ जाएंगे और पूरे साल वही रहेंगे और शश योग बनाएंगे। लेकिन 17 जून से लेकर 4 नवंबर तक कुंभ राशि में रहेंगे और वक्री हो जाएंगे और 4 नवंबर के बाद मार्गी हो जाएंगे। 21 अप्रैल से देवताओं के गुरु बृहस्पति मेष राशि में रहेंगे, यानी आपकी कुंडली में थर्ड हाउस में, और 4 सितंबर से 31 दिसंबर तक गुरु मेष राशि में रहेंगे लेकिन वक्री हो जाएंगे। 30 अक्टूबर 2023 में राहु मीन में और शनि, माफ करिएगा, केतु आपकी कुंडली में कन्या राशि में रहेंगे, यानी धन भाव में राहु रहेंगे और एट्थ हाउस में केतु रहेंगे। 6 अप्रैल से 2 मई तक शुक्र फोर्थ हाउस में मालव योग बनाएंगे और 16 नवंबर से लेकर 27 दिसंबर तक मंगल टेंथ हाउस में रोचक और कुलदीपक राजयोग बनाएंगे। इसी से हमने आपके पूरे साल का राशिफल तैयार किया। तो बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर की। सबसे पहले देखिए, साल की शुरुआत से 29 अक्टूबर तक केतु की नवमी दृष्टि पंचम भाव पर होने से आपका मन बहुत उचाट रहेगा इस साल। एक चीज आपने डिसाइड कर ली तो आप खुद उसमें कंफ्यूज हो जाएंगे। 2023 में आपने जिस चीज में मन बना लिया है उस पर पूरा ध्यान दीजिए और बाकी चीजों में थोड़ा थोड़ा ध्यान दोगे तो चल जाएगा।
IT professional, medical और लॉ तीनों लोगों के लिए साल बहुत शानदार है। मैनेजमेंट के लोगों को और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। सत्रह जनवरी से शनि का पंचम भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे उच्च शिक्षा प्राप्त करने के मार्ग में कुछ ऑब्स्टिकल्स आएँगे। विदेश जाना है, पढ़ाई के साथ जॉब जॉब के साथ पढ़ाई करनी है, उस पर कुछ टेक्निकल एरर आ सकता है। आपके अपने ही दोस्त, आपकी बैड कंपनी आपको तकलीफ़ दे सकती है। इसके उच्च शिक्षा हो या जनरल या कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम हो, अच्छे अंक और अच्छा भविष्य चाहते हो तो नेगेटिव एनवायरमेंट से तुरंत दूरी बना लीजिए। शिक्षा की तैयारी में जुट जाएगी, यही आपके लिए अच्छा रहेगा। 21 अप्रैल 2023 से 29 अक्टूबर तक थर्ड हाउस में गुरु राहु का चांडाल दोष रहेगा, जिससे अनेक चुनौतियों का आपको सामना करना होगा और इन चुनौतियों से लड़कर ही आप सफलता प्राप्त कर सकते हैं। आपको रिसर्च एंड डेवलपमेंट और कुछ ऐसा करना होगा जिससे अदर करिकुलर एक्टिविटीज़ में भाग लेकर आप अच्छा फील कर सकते हैं। इकतीस मार्च से सात जून तक पंचम भाव के लॉर्ड बुध थर्ड हाउस में, लेकिन राहु के साथ जड़त्व दोष बनाएँगे। इस टाइम पीरियड में आपके ऊपर कोई घात हो सकती है, दोस्तों से कोई झगड़ा फसाद हो सकता है, आपको कोई कहीं फंसा सकता है। इसलिए आप अपने काम से भी जाएँगे तो आप अगर कैसी भी तरह की तैयारी कर रहे हैं तो आप अपनी कंपनी पर ध्यान दीजिए। हाँ, कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम की तैयारी करने वाले स्टूडेंट के लिए इस समय विशेष में अपने घर से दूर जाकर पढ़ाई करने का योग बन रहा है। किसी नए कोर्स में एडमिशन के लिए अप्लाई करना है, विदेश में पढ़ना है, कोई भी ऐसा काम जो आपने अभी तक सिर्फ़ सोचा है और करने का मन है तो आप उसके लिए ज़रूर अपने टीचर, कोच, मेंटोर से कुछ ना कुछ सलाह लीजिए और कोचिंग स्टार्ट करिए। ये काम अगर आप 5 जुलाई से 25 अक्टूबर के बीच में कुछ परिवर्तन करते हैं तो आपके लिए बहुत शानदार हो सकता है। इस साल हमेशा की तरह सेल्फ स्टडी पर ज़्यादा ध्यान दीजिए तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आप कुछ भी नई शुरुआत करें तो गुरुवार के दिन करिएगा, ये आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन अब मैं कुछ विशेष उपाय बता रहा हूँ जिसका सहारा लेकर निश्चित रूप से इस साल में आप अपनी सेहत को बेहतर कर सकते हैं। पूरे तरीके से health, wealth, personal, professional life को, बिज़नेस और जॉब को बेहतर कर सकते हैं। इसके लिए शनिवार के दिन सरसों के तेल का दीपक शनि मंदिर और पीपल के पेड़ पर दोनों में से किसी एक जगह ज़रूर प्रज्वलित करें। साथ ही शनिवार के दिन चींटियों को मीठा आटा डालने से भी आपकी समस्या दूर होती है। शनिवार और मंगलवार को सुंदरकांड और हनुमान चालीसा का पाठ ज़रूर करिए। हर शनिवार शनिदेव की उपासना करें और दशरथ कृत शनि स्तोत्र का पाठ करें। प्रत्येक सोमवार शिव मंदिर में शिवलिंग पर कच्चा दूध चढ़ाएँ। घर में शनि यंत्र और श्री यंत्र की स्थापना करिए। काली माला से ओम शम शनिश्चराय नमः मंत्र की 10 से 15 मिनट तक जाप करें। महीने में एक बार किसी दिव्यांग को भरपेट भोजन करवाएँ। इससे आपका कोई बिगड़ता हुआ काम भी बन सकता है। भाग्यशाली रंग इस साल आपके लिए नीला और बैंगनी रहेगा। हमने गुड लक शक्ति कवच का निर्माण किया हर राशि के लिए। आप जोधपुर कार्यालय में संपर्क करके कुंभ राशि के लिए भी मंगवा सकते हैं। इस साल भाग्यशाली धातु आपके लिए लोहा और चांदी रहेगी। भाग्यशाली नंबर तीन, सात, नौ और बारह रहेंगे। मैं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ और आप पूरे मनोयोग से 2023 को गुजारिए।
आज के लिए इतना ही। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। Happy new year.